तो ये देखिए हींग तो हम सब लोग ही अपने किचन में यूज़ करते हैं खाने में। तो हम इसमें क्या गलती करते हैं, जब भी हम इसको न्यू लेके आते हैं, ओपन करते हैं, उसमें पूरा जो इसका जो रैपर होता है ना पूरा निकाल देते हैं। उससे क्या होता है, इसकी जो जितनी भी खुशबू होती है ना वो निकल जाती है और जब भी हम इसको निकालते हैं तो वो ज़्यादा निकलती है जितना हमें यूज़ करना हो। तो इसलिए हमें इसको ये थोड़ा सा कट करना होता है जितने जिससे कि इसकी ज़्यादा खुशबू भी बाहर नहीं निकलती है और जब हमें चाहिए तो थोड़ा सा ही निकलती है। कई बार क्या होता है, जैसे जो हमारी नेल कटर होती है ना उसको हम कंटिन्यू यूज़ यूज़ करते हैं तो उसकी शार्पनेस कम हो जाती है। तो उसकी शार्पनेस बढ़ाने के लिए हमें क्या करना है, जो भी हमारे पास मेडिसिन के जो खाली रैपर होते हैं ना उसको हम फेंक देते हैं। तो हमें क्या करना है, अपनी नेल कटर को इसके ऊपर कंटिन्यू बस चलाते रहना है और अच्छे से मतलब इसको कंटिन्यू चला चला के इसको कट करते रहना है। तो उससे क्या होगा कि हमारी जो नेल कटर है ना उसकी शार्पनेस वापस आ जाएगी और जो हमारे नेल कटर है वो अच्छे से चलने लग जाएगा। तो ये देखिए इसको अच्छी तरीके से दबा दबा के इसको इस जो खाली रैपर है ना टैबलेट वाला तो उसके ऊपर यूज़ करना है। तो ये देखिए जो बिल्कुल वेस्ट चीज़ थी हमारी टैबलेट के जो खाली रैपर होते हैं उनको फेंक देते हैं, तो हमारी जिससे देखिए नेल कटर अच्छे से शार्प हो गई है हमारी। तो ये देखिए हम कुछ सामान लाते रहते हैं इन डिब्बों में और ये खाली होते हैं। तो कई बार जैसे इनका स्टिकर होता है ना बहुत ज़्यादा हार्ड ही होता है, निकलता नहीं है। मैंने इसको पानी में सोख करके रखा बट नहीं निकला। तो सबसे इजी तरीका ये है कि आप इसके ऊपर तारपीन का जो ऑयल होता है ना वो अच्छे से इसके ऊपर प्रेस कर दें और ये स्टिकर है ना पूरा मतलब ये जो तारपीन का ऑयल है ना ऑब्जर्व कर ले और मतलब ऑब्जर्व करने के बाद ये ना एकदम ईजीली निकल जाएगा अपना ये जो स्टिकर है ना जो इसका जो रैपर है वो इतना इजीली निकल जाएगा। तो अपने को कोई भी मेहनत नहीं करनी पड़ेगी। तो आप इसको इस तरीके से तारपीन के ऑयल से एकदम से स्टिकर को सोक करके ना ऑयल के अंदर और आप इस तरीके से इसको निकाल सकते हैं। और ये मतलब मुझे तो बिलीव ही नहीं हुआ कि मैं इतने टाइम से इतना अपना टाइम वेस्ट कर रही थी और इस ये जो ट्रिक है ना इससे इतने इजीली निकला। तो आप किचन के अंदर ये बहुत ही अच्छी ट्रिक है। कोई भी अपने कंटेनर वगैरह खाली होते हैं तो हम उनको इस तरीके से आ, मतलब तारपीन के ऑयल से क्लीन कर सकते हैं। कोई भी स्विच बोर्ड वगैरह हो तो आप उनको भी तारपीन के ऑयल से अच्छे से क्लीन कर सकते हैं। तो ये देखिए मैंने तारपीन के ऑयल से इसको क्लीन कर दिया है। मैंने अपने नेल के हैंड से इसको अच्छे से धीरे धीरे रिमूव कर दिया है यहाँ से स्टिकर को। अब मैं कॉटन लेके और ये जो छोटे छोटे स्टिकर बचे हैं उनको भी क्लीन कर दूँगी। तो ये देखिए कितने अच्छे से क्लीन हो गया है। तो और एक हमारा अच्छा सा डीआईवाई ये रेडी हो गया है। तो मैं इसको किचन में अच्छे से यूज़ कर सकती हूँ। तो कई बार क्या होता है, जैसे हम फ्री होते हैं तो हमें क्या करते हैं सुबह सुबह जल्दी जल्दी मतलब खाना वाना टिफ़िन वगैरह बच्चों का तैयार करना होता है। तो उस वजह से हमें लहसुन वगैरह छीलने का टाइम नहीं मिलता। तो आप इस तरीके से जब भी फ्री हो ना तो लहसुन छील के और कोई भी कंटेनर में स्टोर करके फ्रिज में रख सकते हैं। आपकी लहसुन बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगी और सुबह सुबह के टाइम में आपको ज़्यादा भागम भाग नहीं करना पड़ेगा। तो मैं इस तरीके से जब फ्री होती हूँ, टीवी वगैरह देखती हूँ, तो मैं बैठी बैठी लहसुन वगैरह छील के और पील करके अच्छे से इस बाउल में रख देती हूँ। आप कोई भी बाउल यूज़ कर सकते हैं जिसकी लीड लगी हो, तो आप इस तरीके से अपना टाइम सेव कर सकते हैं और इसी तरीके से मेरे ट्रिक फॉलो करें। तो ये देखिए मेरी जो वॉश बेसिन की टैप थी उसमें से पानी एकदम स्लो स्लो आने लग गया। तो मैंने इसको पहले तो ओपन करके देख लिया, फिर मैं सोचा ओपन कर ही रही थी, फिर मैं सोचा चलो आपके साथ video शूट कर लेती हूँ, शेयर करती हूँ। तो ये देखिए इसके अंदर से जब मैंने इसके फ़िल्टर को खोला तो इसके अंदर से आप देख रहे हैं कितना कचरा निकला है। तो अगर आप हम कंटिन्यू हमारे इस जो टैब है उसको क्लीन करते रहें तो ये बिल्कुल भी गंदा नहीं होगा और पानी का जो बिल्कुल भी स्लो नहीं आएगा। तो ये देखिए आप देख रहे हैं कितना कचरा निकला है इसके अंदर से। तो हम इस फ़िल्टर को ओपन करके और अच्छे से क्लीन करके उसी तरीके से वापस इसके अंदर फिट कर सकते हैं टैप के अंदर। तो बिल्कुल भी पानी में देखिए एकदम क्लीन कर दिया है मैंने इसको अच्छे से, और मैंने एकदम ब्रश लेके ना उसको अच्छे से क्लीन किया है। तो अब आप इसके ऊपर अच्छे से इसी तरीके से इसको लगा सकते हैं। तो ये देखिए मैंने ब्रश से इसको अच्छे से क्लीन किया है, तो मैं इसके ऊपर अच्छे से लगा दूँगी। और अब देखिए जो पानी एकदम अच्छे से आने लग जाएगा। तो अगर आपके टैब में भी इस तरीके से पानी रुक रुक के आए तो आप एक बार अपने फ़िल्टर को ज़रूर चेक कर लें और इस तरीके से इसको क्लीन करके वापस प्रेस कर सकते हैं इसी जगह पे। तो अगर आपको ये मेरी वीडियोस अच्छी लग रही हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और video को like, share और मुझे कमेंट करना बिल्कुल भी ना भूलें। अगर आप मुझे कमेंट करेंगे तो मुझे पता चलेगा कि मेरे जो यूट्यूब चैनल है उसके साथ कौन-कौन जुड़ रहा है। तो प्लीज़ मेरे video को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को।